Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सकीना का चरित्र चित्रण। कर्मभूमि की पात्रा है सकीना, तो इसका आंसर आपको कैसे लिखना है इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पंद्रह मार्क्स का पूछा जाता है, ठीक है, चरित्र चित्रण से रिलेटेड। और मैं आपको बता दूं कि जो Karmbhumi upnayas है उसके जितने भी पात्र हैं सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, जैसे कि समरकांत, सुखदा, सकीना और सलीम, डॉक्टर शांति कुमार, नैना। तो इसमें से मैंने समरकांत, सुखदा इन दोनों का पहले ही वीडियो बना दिया है। अगर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, ये वीडियो देखने के बाद आप देख सकते हैं, ठीक है। और सकीना का अभी आप देख सकते हैं, इसका आंसर आपको कैसे लिखना है, मोस्ट वी वी आई है सारे क्वेश्चन। तो सबसे पहले तो आपको इंट्रोडक्शन देना है सकीना का। सकीना मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित Karmbhumi upnayas की पात्रा है। उपन्यास में उसके बाद पहला पॉइंट डालना है, उपन्यास में सकीना का चरित्र पाठकों के समक्ष उभर कर सामने नहीं आता है। उसके चरित्र को हम अमरकांत, सलीम और सुखदा के संदर्भ में ही पाते हैं। वह एक निम्न वर्गीय मुस्लिम समुदाय से संबंध रखती है और माता-पिता का साया न होने के कारण उसकी दादी ही एकमात्र उसका सहारा है। उसकी इज्जत ही दादी की एकमात्र पूंजी है। उसके बाद तीसरा पॉइंट आपको डालना है, उपन्यास में अमरकांत के प्रणय निवेदन करने से वह वह भी उस पर अपना सर्वस्व न्यौछावर करने को तैयार हो जाती है। उसके बाद चौथा पॉइंट डालना है, पैराग्राफ आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने नहीं छोड़ा एक लाइन, आप छोड़ सकते हैं। वह पहली बार सामाजिक रूढ़ियों का विरोध करते हुए नजर आती है। वह अपनी दादी का भी त्याग कर देना चाहती है। पठानिन जो उसकी दादी होती है, जो उसके लिए सब कुछ करती है, उसका भी वह त्याग कर देना चाहती है। किसके लिए? तो सिर्फ अमरकांत के लिए। उसके बाद पांचवा पॉइंट आपको डालना है, अमरकांत यहाँ भी अपनी दुर्बलता का परिचय देकर सकीना को उसके हाल पर छोड़कर चला जाता है। उसके बाद छठा पॉइंट आपको डालना है, अमरकांत के बाद सकीना की दुनिया में उमंग का लेश मात्र भी स्थान नहीं था। वह बीमार रहने लगी थी। उसके बाद सातवां पॉइंट आपको डालना है, एक दिन सुखदा उससे मिलने आती है। सुखदा को सकीना से सच्ची सहानुभूति थी। उससे बात कर सुखदा प्रेम के अर्थ को समझती है, ठीक है। सकीना ही उसको समझाती है क्योंकि सुखदा एक धनवान घर की इकलौती बेटी और विलासिनी स्वभाव की थी, जबकि अमरकांत त्यागी स्वभाव का था, जिस वजह से उन दोनों के बीच बिल्कुल भी नहीं बनती थी। लेकिन सकीना एक सरल स्वभाव की स्त्री थी, उसके भीतर समर्पण था और वह अमरकांत को बहुत पसंद आती थी क्योंकि वह सुखदा की तरह ढीठ नहीं थी।
उसके बाद आपको आठवां पॉइंट डालना है, सकीना कहती है, सभी ने मुझे दिल बहलाव की चीज़ समझा और मेरी गरीबी से अपना मतलब निकालना चाहा। अगर किसी ने मुझे इज्जत की निगाह से देखा है तो वह बाबूजी ही थे। वो अपने पिताजी के बारे में ये बात बोल रही है। उसके बाद जो अगला पॉइंट आपको डालना है, उसके बाद अगला पॉइंट में आपको लिखना है, सकीना की बातों का सुखदा पर ऐसा असर हुआ कि सकीना के प्रति उसके सारे भ्रम दूर हो गए। उसे जो भी मन में शंका था कि सकीना उससे प्रेम क्यों करती है, किस लिए करती है, तो सारा भ्रम वो दूर हो जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में आपको लिखना है, सकीना अमर के इंतजार में जीवन काटती है और जब सलीम सकीना से निकाह करने की इच्छा जाहिर करता है तो वह तब भी उससे अमरकांत की सलाह लेने को कहती है। सलीम ये अमरकांत का ही दोस्त है जो कि सकीना से शादी करना चाहता है, तो वो उस टाइम पे भी जो सकीना है वो कहती है इसके लिए तुम्हें अमरकांत से बात करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि सकीना और अमरकांत में कितना अधिक निश्चल प्रेम है। उसके बाद लास्ट में आपको निष्कर्ष का हेडिंग डालना है और लिखना है, सकीना उपन्यास में एक ऐसे चरित्र के रूप में पाठकों के सम्मुख आती है जिसने न केवल प्रेम की परिभाषा को सार्थक सिद्ध किया अपितु सुखदा और अमरकांत के गृहस्थ जीवन को भी नई दिशा देने का कार्य करती है। क्योंकि सकीना के ही कारण बाद में सुखदा को ये चीज़ रियलाइज होता है कि कहीं ना कहीं उसकी ही गलती है। उसके बाद अमरकांत से उसकी मुलाकात होती है और फिर दोनों में बात भी बनती है। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरीके से आपको इसका आंसर अपने बोर्ड एग्जाम में लिखना है। तो I hope आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching this video.